अब मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा कि चुनी हुई सरकार के मुख्यमंत्री प्रदेश का हित रखने के लिए नीति आयोग की बैठक में नहीं गए। शिमला से चले गए, दिल्ली पहुँचे, लेकिन इंडिया इंडिया गठबंधन के सब नेताओं ने शायद ये तय किया कि नहीं जाना है, और जिससे हमारे मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू भी उस बैठक में नहीं जा सके। राजनीति एक अलग अलग से मंच का विषय है, बहुत सारे अवसर मिलते हैं, वहाँ पर राजनीति करिए, लेकिन जब विकास की बात आती है, प्रदेश के हित की बात आती है, तो राजनीति को आगे नहीं लाना चाहिए, राजनीति को किनारे रखना चाहिए। प्रदेश का बहुत बड़ा अहित हुआ है, नुकसान हुआ है, और विशेष तौर से जब मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि हमारे हिमाचल प्रदेश के लिए और ज़्यादा मिलना चाहिए, तो यही वो उचित स्थान था जहां वो अपनी बात रख सकते थे, जहां प्रधानमंत्री जी भी उपस्थित हैं, उनकी अध्यक्षता में बैठक हो रही है, जहां वित्त मंत्री भी वहां पर उस बैठक में उपस्थित हैं, अपनी बात कह सकते थे, प्रभावी ढंग से कह सकते थे। लेकिन बैठक का बहिष्कार करना ये कोई रास्ता नहीं, कोई तरीका नहीं है। और हिमाचल जैसे छोटे से प्रदेश के लिए ये बहुत आवश्यक है कि केंद्र के साथ अच्छे संबंध बना करके केंद्र से जो मदद जिस रूप में मिलती है, जितनी मिलती है, उसको हासिल करने का प्रयत्न करना चाहिए, ताकि प्रदेश में काम कर सके, विकास कर सके। पिछले 18-19 महीने से पूरे प्रदेश का काम, विकास सारा ठप पड़ा हुआ है। लोन लिए जा रहे हैं, जितना पाँच साल में हमने लोन लिया उससे ज़्यादा लोन इन्होंने 18 महीने में ले लिया। लेकिन 18 महीने में इतना लोन लेने के बावजूद जा कहाँ रहा है? काम तो हो नहीं रहा है, सड़कों का काम बंद, दूसरी बरसात आ गई, पिछले बरसात की सड़कें जो बंद हुई तो वो अभी तक खुली नहीं, पुल जो पिछली बरसात के टूटे हुए थे, बहुत भाषण सुने हमने मंत्री महोदय के और मुख्यमंत्री के, हमने ये कर दिया, हमने ये पैकेज कर दिया। जाइए, मंडी में ही 12 पुल टूटे हुए, उसमें से एक पैदल पुल तक भी बन नहीं पाया, मोटरेबल पुल की बात छोड़िए। तो ऐसे में बहुत आवश्यक था मुख्यमंत्री को बैठक में जाना चाहिए थे, नीति आयोग की बैठक में, और वहाँ अपना पक्ष रखते, प्रभावी ढंग से रखते, और शायद हिमाचल प्रदेश के लिए जो है वो कुछ ना कुछ हासिल हो जाता। और जिस तरह से लगातार ये आरोप लगा करके कुछ नहीं दिया, कुछ नहीं मिला, और उनको इस बात को भी समझना चाहिए कि हिमाचल प्रदेश के लिए पिछली बरसात में जो राहत मिली है, केंद्र से पैसा मिला है, क्या आपने वो ईमानदारी से लोगों के बीच में पात्र व्यक्ति तक पहुंचाया है?
आज भी दर्जनों, मैं अभी अपने क्षेत्र में, मंडी के इलाके में अभी तीन चार दिनों में था, दर्जनों डेलीगे डेलीगेशन मुझे मिले हैं, जिनके घर चले गए, बगीचे चले गए, पशुशाला चले गए, लेकिन दूसरी बरसात शुरू हो चुकी है, नुकसान दूसरी बरसात का होना शुरू हो चुका है, लेकिन अभी तक पिछली बरसात का एक पैसा उनको नहीं मिला। तो मिला किसको? प्रश्न तो ये है, जो केंद्र से पैसा दिया गया है वो पैसा गया कहाँ? इसलिए मुख्यमंत्री जी को इस सारी चीज़ के लिए जो आज नीति आयोग की जो बैठक थी, इस बैठक में जाना बहुत आवश्यक था और निश्चित रूप से हिमाचल के हित सर्वोपरि होने चाहिए, राजनीति बाद की बात है।
आपको नहीं लगता कि नीति आयोग की बैठक बजट सत्र के बाद बुलाई गई है? अगर बजट से पहले होती तो हिमाचल के हकों की पैरवी ज़्यादा अच्छे से हो पाती।
देखिए, एक बात बड़े साफ होनी चाहिए कि बजट अभी प्रस्तुत हुआ है, बजट अभी पारित नहीं हुआ है, और जब बजट प्रस्तुत हुआ है तो जो बहुत महत्वपूर्ण सुझाव जो आते हैं, जो बहुत महत्वपूर्ण कुछ चीज़ें ऐसी सुझाव के रूप में आती है जिनको कंसीडर किया जाता है, जिनको स्वीकार किया जाता है, और बजट पारण होने से पहले चर्चा इसीलिए कराई जाती है। आपका सुझाव क्या है, आप अपनी बात कहिए, और जिसमें जो बेहतर चीज़ें निकलती हैं उन बातों को आ, शामिल किया जा सकता है। अगर नीति आयोग की बैठक बजट के बाद रखी गई थी तो ये बहुत बड़ी एक अपॉर्चुनिटी थी, एक अवसर था जहां वो अपनी बात कहते, हिमाचल के हित की बात कहते, और निश्चित रूप से उसमें कुछ ना कुछ मिलता।
सर, सरकार ने हाल ही में एक रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी बनाई है। आप भी पूर्व में फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे हैं, मुख्यमंत्री तो थे ही थे। प्रदेश की फाइनेंस का जो स्ट्रक्चर है, इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, एक तो आ, लगातार जिस प्रकार से फैसले लिए जा रहे हैं, मैं तो कुछ बातों को लेकर के बहुत हैरान हूँ कि अब तो जो टीजीटी के एग्ज़ाम के लिए जो फीस है वो भी डबल कर दी गई है। जो बच्चे बेरोज़गार हैं उनसे अब प्रदेश को चलाना चाह रहे हैं, उनकी जेब पे हाथ डाल करके प्रदेश चलाना चाह रहे हैं। जो गरीब लोगों के लिए हमने हिमाचल प्रदेश में कुछ फैसले लिए थे, आज अखबार में खबर लगी है कि हॉस्पिटल में इलाज बंद कर दिया, हिमकेयर के कार्ड बंद कर दिए गए। एक मानव के जीवन के साथ इस प्रकार का व्यवहार करना ये कतई भी उचित नहीं है। और ये सारी चीज़ों को लेकर के जिस तरह से फैसले लिए जा रहे हैं हिमाचल प्रदेश में वर्तमान सरकार द्वारा, इससे प्रदेश में कोई बहुत बड़ा आपको आय आएगी ऐसा लगता नहीं है। अगर निर्णय करने हैं तो कुछ बड़े और चीज़ों को लेकर के सोचे जाए।
विचार करना चाहिए जहाँ से रेवेन्यू आ सकता है प्रदेश के लिए, लेकिन ऐसे गरीब वर्गों के ऊपर आप बोझ डालेंगे उससे नुकसान होगा, निश्चित रूप से नुकसान होगा।
वित्तीय परिस्थितियों की जब बात आती है, पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को इसका दोषी सरकार बताती है।
सर
नेता प्रतिपक्ष का वित्तीय परिस्थिति पर क्या स्टैंड है?
क्योंकि सरकार ने रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी का गठन किया है।
देखो, कमेटी का गठन जो है, ये कमेटी का गठन जो है ये रस्म है। मुझे नहीं लगता कि कोई व्यवहारिक रूप से हर सरकार में इस तरह की कमेटी के गठन होते हैं, कॉन्स्टिट्यूट की जाती हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कमेटियों से कोई रिकमेंडेशन आने के बाद उस पर कुछ काम होता है तब मैं मानूं। और मेरा ये मानना है ये सारी गीत गाने वाली कहानी है, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। अपने आप इन्होंने सत्ता में आने के लिए लोगों के साथ झूठा वादा किया और झूठा वादा ये किया कि हम सत्ता में आने आएंगे तो कैबिनेट की पहली बैठक में हम फैसला लेंगे कि बिजली 300 यूनिट फ्री देंगे। अब जो 125 यूनिट है उसको भी, उस फैसले को भी विड्रॉ कर लिया और हमें आरोप लगा रहे हैं कि भी जयराम ठाकुर ने गलत किया। अगर हमने गलत किया, हमने तो लागू कर दिया था जो भी किया था, लेकिन आपने झूठ बोल करके लोगों का समर्थन तो ले लिया, सरकार तो बना ली और वादे से मुकर गए। कोई शर्म नाम की कोई चीज है क्या? कितना झूठ बोलेंगे आप? ये बहुत दुर्भाग्य है प्रदेश का, बोलते कुछ हैं करते कुछ हैं।
सर, जो मेडिसिनल डिवाइस पार्क है उसमें केंद्र ने तीस करोड़ दिए थे, राज्य सरकार ने उन्हें लौटाने का फैसला किया है और कहा कि हम अपने दम पर अब इस पार्क को बनाएंगे। आप इस फैसले को किस तरह से देखते हैं?
मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूँ कि ये बल्क ड्रग फार्मा पार्क और मेडिकल डिवाइस पार्क, ये दोनों ऐसी चीज़ें हैं जो केंद्र ने एडवर्टाइज किए, बीडिंग की और पूरे देश के सभी राज्यों ने उसमें, अधिकांश राज्यों ने उसमें हिस्सा लिया। और तीन बल्क ड्रग फार्मा पार्क थे, तीन मेडिकल डिवाइस पार्क थे और हिमाचल ने दोनों में जो है कॉम्पिटिटिव बीडिंग करके उस कंपटीशन में अपने आप को खरा आ, साबित करने के लिए प्रयास किए और सफलता हासिल की। हिमाचल पहला राज्य है जहां मेडिकल डिवाइस पार्क भी मिला और इसके साथ साथ में बल्क ड्रग फार्मा पार्क भी मिला। अब जिस प्रकार से 30 करोड़ रुपए जो दिए गए थे उनको वापस करके हम अपनी कंडीशन लगाएंगे, तो मैं इस बात को बड़ा साफ कहना चाहता हूं, मुझे मालूम नहीं इनके सलाहकार कौन है, कि जो बीडिंग हुई है, बीडिंग में जो जो प्री क्वालिफिकेशन के लिए जो कंडीशंस हैं उनको स्टेट गवर्नमेंट कैसे चेंज कर सकती है?
तब तो बाकी स्टेट में जिन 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 दो स्टेट में भी ये बल्क ड्रग फार्मा पार्क और मेडिकल डिवाइस पार्क मिले हैं, वो भी इस बात के लिए कहेंगे कि हम अपनी कंडीशंस पर करेंगे। ये नहीं हो सकता होता है। और मेरा ये कहना है कि सही बात तो ये है कि उनकी इसमें रुचि ही नहीं है। और जिस तरह की परिस्थितियाँ पैदा करना चाह रहे हैं, जिस तरह से जो लोग यहाँ आना चाह रहे हैं, सब के सब निराश होकर के जा रहे हैं, क्योंकि उनके सामने जो कंडीशन रखी जा रही है, वो कंडीशन का ज़िक्र ये नहीं कर रहे हैं। वो कंडीशन इस तरह की कंडीशन रख रहे हैं जिसमें पहले कुछ करो, उसके बाद आपकी बात सुनी जाएगी। उसके मुताबिक आपके आपके जो है, आपके केस को देखेंगे, आपके बारे में इस बारे आपको देना है कि नहीं देना बात करेंगे। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। छोटे से 18 महीने की सरकार कांग्रेस पार्टी की भ्रष्टाचार में, आकंठ भ्रष्टाचार में डूब चुकी है। और इसलिए ये जो सारी चीज़ें जो की जा रही हैं, ये प्रदेश के हित में नहीं, कोई चीज़ हासिल तो कर नहीं सके, अपने आप कर नहीं पाए, लेकिन जो हासिल किया हुआ है उसको भी अपने हाथ से खो रहे हैं। ये प्रदेश का बहुत बड़ा दुर्भाग्य है, जहाँ हजारों की संख्या में बेरोजगार नौजवानों को रोजगार मिलेगा, जहाँ हजारों करोड़ रुपए का निवेश होना है, वो हम खोते जा रहे हैं, हम खोए जा रहे हैं। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। Thank you very much.